हे गाईज, फेलकम बैक, आज मैं आपसे शर करूंगे डीटॉक्स फ्लस्ट डाइट और नेक्स्ट मैं आपके लिए लाऊंगे मौनसुन डाइट प्लाइन पर उसे स्टार्ट करने से पहले 15 दिन के लिए ये डीटॉक्स डाइट को फॉलो करें और 5 केजी आसानी से घटाए शायद उससे भी जादा ये डाइट प्लाइन आपको तूरंत वजन घटाने के साथ साथ बॉडी के सारे टॉक्सिन्स को फ्लश आउट करेगा और वीट लॉस के साथ साथ स्कीन भी क्लो करने में मदद करेगा तो चलिए फीडियो स्टार्ट करते हैं सुबह उटके सबसे पहले लेना है ये डिटॉक्स ट्रिंक तो इसे बनाने के लिए मैं 200 एमल से थोड़ा सा जादा पानी उबलने के लिए रख दिया जब पानी उबाला जाए तब इसमें एक टुकर दाल चिनी और एक चमच वन टीस्पून के जैसा जीरा डालना है और इसके साथ इसको 5-7 मिनिट तक लो फ्लेम पे उबालना है जब तक ये जीरा फूल कर डबलना हो जाए और पानी थोड़ा सा रिडियूस हो जाए तो 300 ml पानी डाली हूँ मैं इसको 200 ml बनाना है फिर जब उबाल जाए तो गैस का फ्लेम आफ कर दे और इसे थोड़ा सा थंड़ा होने के लिए रखे एकदम होट नहीं पीना है इसको वाम पीना है तो ये देखिए जीरा अभी फूल कर डबल हो गया तो मैं गैस का फ्लेम और इसको भी थोड़ा सा थंड़ा होने के लिए रखतूंगी और ये जब थोड़ा सा थंड़ा हो जाए तो इसको एक ग्लास में मैं छान लिया अब इसमें डालना है आधा निम्बू कर रस और इसे अच्छे से मिला देना है और हमारा डिटॉक्स ट्रिंग तयार है ये ड को डिटॉक्सिफाई भी करता है इसे लेने के बाद 20 से 30 मिनिट तक वर्काउट करना है स्किपिंग रनिंग योगा कुछ भी एक सही डायट और वर्काउट के बिना हम कभी भी वेट लॉस नहीं कर सकते है तो वर्काउट मैंडिटरी है वर्काउट के 10 मिनिट पाद और प ये गड़ टॉक्सिंस को फ्लश आवे करने में हल्प करता है मेटाबॉलिजम को बूस्ट करता है डाइजेशन को इंप्रूफ करता है ये कोलोन को क्लेंस करता है मेटाबॉलिजम को बहुत फास्ट कर देता है और ब्लोटिंग को भी कम कर देता है और ये हल्दी वेस से वे अच्छा नहीं है पर ऐसा नहीं है यह 100% हर्बल फाइवर और थार्मोजेनिक इंग्रियेंट से बना है आप में से बहुत लोग हर्बल पाउडर भी लेते हैं यह वैसा ही है बस कैपसुल फॉर्म में आता है इसमें कोई भी बाइंडिंग्स फ्रेवरिंग्स और बेसन का चीला वीथ 100 क्राम ओफ लो फैट कर्ड ओट मिल और बेसन का चीला का रेसिपी का लिंक मैं नीचे डेस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दोंगी इसे लेने के 15-20 मिनित बाद एक कप ग्रीन टी ले फरस्ट के दो घंटे बाद दो खीरा ले खीरा को अब चिलका टाकर भी ले सकते हैं राद ग्रीने लेंजिब ले और लेक्शे मैं soya एंट डाल कडीप के साथ आप एक अपने लिए बना रहरे हो तो वन टीशपून गप्रे अब चीला डाल दिया इस में उन फूट टीशपून जीरा ऑर दो टेबल स्बून के करीब तक प्यास जब यह light golden brown हो जाए तब इसमें मैं एक बड़ा साइस का चॉप किया हुआ टमाटर डाल दिया और आधा चमच चॉप किया हुआ क्रीन चीली साथी साथ 1 फोर्थ टी स्पून करके रॉक सॉल पाउडर ब्लाक पीपर पाउडर जीरा पाउडर और हल्दी पाउडर डाल के इसको 30 से 40 सेगिन तक लो फ्लेम पे पका लूँगी जब तक यह टमाटर और प्या सॉफ्ट ना हो जाए देखिए अभी यह सारे चीजों सॉफ्ट हो गया अच्छे से तो मैं इसमें अभी सुया चंक्स डाल दे रही हूँ सुया चंक्स को मैं पानी में उबाल लिया और इसको अच्छे से निचोर लिया क्योंकि यह सुया चंक्स जब ग्रेवी को एपसॉर्फ करेगा तो यह बहुत ही डेलिशियस लगता है तो इसको ज़रूर निचोर के डाले पानी नहीं रहना चाहिए तो यह देखिए अभी मैं दो कटोरी बॉयल किया हूँ मसूर की डाल डाल ले रही हूँ तो मसूर डाल मैं 100 ग्रम ली हूँ 100 ग्रम मसूर डाल को मैं थोरा सा रॉक्सॉल पाउडर हल्दी पाउडर डाल की इसको बॉयल किया इसको गारा बॉयल करना है ये फूल गया है और अभी मैं इसमें चौप किया हुआ धनियापता डाल दे रही हूँ, अच्छे से मिला दे रही हूँ और हमारा सोया डाल कडी तयार है, बहुत ही डेलिशास डिश है, ट्राइ सरूर करना और आप alternate करके इसके बदले में पनीर कडी भी ले सकते हैं, तो weight loss पनीर कडी का recipe भी मेरे चानल पे है, आपको link नीचे description box में मिल जाएगा चार से पाच बजी के बीच में, इविनिंग स्नैक में आप dry fruits ले सकते हैं, जैसे walnuts, almonds, अंजीर, खजूर, ये सारे dry fruits को थोड़ा थोड़ा करके आप green tea के साथ ले सकते हैं नेक्स्ट डिनर, डिनर में आपको लेना है, sauted chicken with salad, या फिर आप पनीर का salad भी ले सकते हैं पर डिनर को साथ से आट बजी के बीच में complete करना ही है, sauted chicken मनाने के लिए मैं पैन में वन टेबल स्पून गोकोना टॉयल डाल दिया, अभी भी मैं दो परसें के लिए बना रहे हूँ, अगर आप अपने लिए बना रहे हूँ, तो वन टी स्पून तेल उस करें, अब वन फ अब वो भी इसमें डाल सकते हैं, इसको एक से दो मीनित तक हाई फ्लेम पे साटे कर लूँगी, तो यह देख सकते हैं, यह वेजटेबल साप कुख हो चुका है, क्योंकि यह सारे वेजटेबल साप कुख होने में जाधा टाइम नहीं लगता है, अब मैं इसमें श्रेड कि चिकन को बॉयल करके इसको ऐसे श्रेड कर लिया, तो चिकन बॉयल करते वक मैं थोरा सा नमक यूज किया, तो इसमें मैं थोरा नमक यूज करूंगी, जाधा नहीं करूंगी, तो वन फूथ टीजपून करके मैं हल्दी पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, ब्लाक पीपर पाउडर और धनिया पाउडर आट कर दूँगी, तो साथ में थोरा सा रॉक्सॉल पाउडर भी आट कर दिया और लास्ट में मैं थोरा सा सिनमन पाउडर आट कर दियेगी, जरूर आट करना क्यूंकि सिनमन हमारा वेट लॉस करने में बहुत करना है क्योंकि raw papaya और cinnamon weight loss के लिए बहुत ही बेनिफिशल है यह fat cutter के नाम से जाना जाता है तो अगर यह recipe में आप कद्दुकस करके raw papaya डालते भी हो तो आपको पता भी नहीं चलेगा क्या raw papaya डाले हो इसको डालके और 3-4 मिनित high flame पे भून लेना है फिर chop किया हुआ धनिया रखने की कोशिश करें मुझे उमीद है आपको मेरी यह recipe पसंद आई तो वीडियो को like और अपने friends के शाथ share शरूर करें और अगर अभी तक आप मेरी चैनल को subscribe ने किये तो subscribe करें साथ में बेल आइकन जरूर तबाईए ताकि जब भी मैं अन्या वीडियो अपलोड करू आ आपके पस notification मिले फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ तब तक के लिए healthy खाए और स्वस्त रहे